अयोध्या मामले पर सुप्रीम कोट के फैसे से पहले राच्च से लेकर केंद सरकार अलट हो गई है सीम योगी ने गुरुवार की श्याम खालू रवस्था को लेकर अधिकार्यों के साथ वीजो कॉन्फरेंसिंग कर निर्देश दिये हैं तो दूसरी करफ सुरक्ष्वा के बद्ने नजर केंद सरकार ने चार हजार अर्दसैनिक बलों को यूपी भेजा है इसके साथ ही देल्वे पुलस ने अपने करमचारियों की छुटियां भी रत कर दी है और 78 बड़े स्टेशनों और ट्रेनों में चौक्सी को बढ़ा दिया है तो केंद्री ग्री मंत्राले से जुड़े सुत्रों कृताबिक आयोधा के फैसले को देखते वे सभी राज्यों को एडवाईजरी जारी की गई है सभी राज्यों को फैसले को लेकर अलर्ट रहने को नर्देश दिये गए है तो आपको बता दे कि जल्द ही आयोधा मामले को लेकर फैसला आने वाला है और उससे पहले सियम योगिये आदितिनात ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये अधिकारियों से बात चीथ की है लॉइन आउडर को लेकर समिक्षा यहाँ पर की गई है और नर्देश पूरी तरीक से दे दिये गए है इसके साथी एक तरफ जहां राज्य की सरकार लगी हुई है कि किसी तरह की तनापून की स्तिती प्रदेश में ना बने उसको देखते विए केंद सरकार ने भी चार हजार अर्दसैनिक बलो को यूपी भेचा है और लाइन ओर्डर को लेकर लगातार हम देख भी रहें कि सीम योग याधितनाथ की स्तरे से बैठ के ले रहे हैं और इस सुरक्षा को लेकर चाह 54 इंतिजाम किये गए हैं तमाम राज्य को भी इसको लेकर नर्देश दिये गए हैं